Hello doston, स्वागत है आप सभी का डिजिटल जर्नी सपोर्ट में। दोस्तों, आज की इस video में हम जानेंगे कि blog कितने तरह के होते हैं। क्या आपने जो blog जिस बेस पे क्रिएट की हुई है, आपका वो blog उस category के अंदर सही डिफाइन होता है या नहीं? तो इस टॉपिक को क्लियरली समझने के लिए video को last तक ज़रूर देखें ताकि ये टॉपिक आपको आसानी से समझ में आ जाए और आपको ये डिफाइन करने में आसानी हो जाए कि किस तरीके की कंटेंट को कौन सी category के blog में रखनी है। video में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि प्लीज़ अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि फ्यूचर में आपको ऐसी ही वीडियोस रेगुलर मिलती रहें। अब मैं आपको सबसे पहले ये बताता हूँ कि blog कितने तरह के होते हैं। तो बेसिकली blog पांच तरह के होते हैं। पहला pesonal blog, दूसरा business blog, तीसरा affiliate blog, चौथा niche blog और पांचवा जो category होता है ब्लॉगिंग का वो है news blog. अब मैं इससे और भी क्लैरिफाई कर देता हूं जिससे आपको समझने में और भी ज़्यादा आसानी हो जाए कि किस तरीके की कंटेंट को कौन सी category के ब्लॉगिंग में रखा जाता है। नंबर वन, pesonal blog. इस type के blog में ब्लॉगर या ऑथर अपनी निजी बिलीफ्स या ओपिनियन को जाहिर करने के लिए, लोगों तक पहुंचाने के लिए pesonal blog को क्रिएट करता है। जैसे कि किसी भी प्रोडक्ट को लेके या किसी भी सर्विसेज को लेके उस ऑथर की अपनी निजी क्या राय है, अपनी निजी क्या ओपिनियन है, इस type के आर्टिकल्स वो अपने blog पोस्ट के ज़रिए इंटरनेट के माध्यम से लोगों तक पहुंचाता है। अगर आप देखें 10 साल पहले के जितने भी ब्लॉग्स हैं उनमें से ज़्यादातर ब्लॉग्स pesonal blog ही हैं। तो पर्सनल ब्लॉगर का अपना निजी मकसद होता है कि वो अपनी ओपिनियंस, अपने बिलीफ्स को दूसरों तक पहुंचाए, ना कि उनका पर्सनल मोटिव होता है उस blog के माध्यम से पैसे कमाना। हाँ, आप उससे पैसे भी कमा सकते हैं उसको मोनेटाइज करके, लेकिन पर्सनल ब्लॉगर का primary source of income blogging नहीं होता है। नंबर टू, business blog. इस type के blog को मेनली कॉरपोरेट या एजेंसीज ऑपरेट करती हैं, जिससे वो अपने प्रोडक्ट या सर्विसेज की अनाउंसमेंट, अचीवमेंट, मार्केट स्टैटिक्स, इस तरीके के आर्टिकल्स को, पोस्ट को वो पब्लिश करके अपने इंफॉर्मेशन को लोगों तक पहुंचाती हैं। इस type के ब्लॉगिंग में भी इनका primary source of income blogging नहीं होता है, बल्कि अपने इंफॉर्मेशन को लोगों तक पहुंचाना होता है। नंबर थ्री, affiliate blog. इस type के blog में एफिलिएट मार्केटर्स किसी सर्विस या प्रोडक्ट की कंप्लीट रिव्यू करते हैं, उसकी ट्यूटोरियल्स बनाते हैं, जिससे कि कोई भी रीडर उस प्रोडक्ट के बारे में कंप्लीट रिव्यू पढ़ सके, उस प्रोडक्ट के बारे में कंप्लीट जानकारी हासिल कर सके, ट्यूटोरियल्स देख सके और एफिलिएट मार्केटर्स उसी आर्टिकल्स के अंदर, उसी पोस्ट के अंदर उस प्रोडक्ट की बाइंग लिंक को भी इंक्लूड कर देते हैं, जिससे कि उस blog पोस्ट का रीडर उस बाइंग लिंक को फॉलो करके अगर कोई प्रोडक्ट ख़रीदता है तो उसका कुछ परसेंट कमीशन उस एफिलिएट मार्केटर, उस ब्लॉगर को मिल जाता है। तो मेनली affiliate blogging में एफिलिएट मार्केटर का प्राइमरी पर्पज़ ही यही होता है कि वो उस प्रोडक्ट की रिव्यू करे, उस प्रोडक्ट की ट्यूटोरियल बनाए जिस प्रोडक्ट को वो रीसेल कर सकता है, ताकि जब भी कोई रीडर उस बाइंग लिंक के ज़रिए उस प्रोडक्ट को ख़रीदे तो वो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी एफिलिएट इनकम जनरेट कर सकें। Number four, niche blogging. Niche blogging में कुछ टॉपिक्स को टारगेट करके उस पर आर्टिकल्स, उस पर blog पोस्ट लिखे जाते हैं, जैसे कि web development, life style, health, gardening etcetera etcetera. इस type के blog में आपको उस टॉपिक से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, कंप्लीट आर्टिकल्स मिल जाते हैं, सीरीज़ में आर्टिकल्स मिल जाते हैं, जिससे कि आप कंप्लीटली उस टॉपिक को समझ सकें, सीख सकें या अपनी सॉल्यूशन प्राप्त कर सकें। वैसे अगर देखा जाए तो इस समय niche blogging सबसे ज़्यादा हो रही है। niche blogging में ऑथर का, उस ब्लॉगर का primary source of income monetization होता है, जिससे कि वो अपने blog के माध्यम से कुछ इनकम जनरेट कर सके। और number five, news blogging. News blogging की कैटेगरी में वो सभी न्यूज़ एजेंसीज आ जाती हैं जो रेगुलर बेसिस पे, डेली बेसिस पे न्यूज़ पब्लिश करती हैं। तो दोस्तों मेनली यही होता है पांच तरीके का blog जिसे आप क्रिएट कर सकते हैं और उसे मोनेटाइज करके उससे अच्छी खासी इनकम भी कर सकते हैं। और मज़े की बात तो ये है कि इसकी ऑडियंस भी आपको आसानी से मिल जाती है। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी नीचे हमें comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो, अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। साथ ही अपने भाई को Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, Facebook पे भी फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में किसी नई टॉपिक के साथ। जय हिंद।